Hello, well done.
Thank you, thank you so much. Oh, it's okay, it's okay.
कोई नहीं, राहुल गांधी जी भी पता है।
हार जीत तो अपने किस्मत की होती है और वो भी मेरा बेटा है इन।
गोल्ड उसका गया, वो भी मारा लड़का जो मेहनत कर सब जा रहे।
साथियों, मेरा देश बदल रहा है और मेरे देश की आम आवाम जब बदल रही है तो हमारे देश में उपलब्धि प्राप्त कर चुके जो चुनिंदा चेहरे हैं वो भी बदल रहे हैं। याद कीजिए 2014 से 2024 के वो साल, एक ऐसा समय था जिसमें कोई भी सेलिब्रिटी, चाहे वो फिल्मी जगत की हो, चाहे वो खेल जगत की हो या फिर किसी अन्य क्षेत्र में हो, ऐसा व्यक्ति जिसके लाखों करोड़ों में फ़ैन फॉलोइंग होती है, उनकी कई बातों का असर होता है, वो क्या कर रहे थे, कुछ भी समाज में गलत हो रहा था तो वो चुप्पी साधे बैठे थे। यही व्यक्ति जिनके करोड़ों में फॉलोवर हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स जगत से हों, चाहे वो सचिन तेंदुलकर हो, अमिताभ बच्चन हो, और भी बड़े-बड़े सितारे हों, कांग्रेस के टाइम में एक साथ आकर के वीडियो मैसेज देते थे, समाज को संदेश देते थे। गलत हो चुका होता, कोई भी समाज में प्रकरण हो रहा है उसके खिलाफ सरेआम सोशल मीडिया पर लिखते थे। लेकिन 2014 और 2024 के बीच सब ये बिल में घुस गए। महिला पहलवानों के साथ गलत हुआ, किसान आंदोलन में किसान मारे जाते रहे, बिल्किस बानो के साथ गलत हुआ, बलात्कारियों को 15 अगस्त वाले दिन छोड़ा गया, मिडिल क्लास का जूस निकाल दिया गया, बेरोजगारी बढ़ती गई, बेरोजगारों के ऊपर लठ मारे गए, सारे मीडिया मोदी जी की गोदी में जाकर बैठ गया, लोकतंत्र और संविधान को सरेआम कुचला गया, विपक्ष को जेल में ठूसा गया, डंके की चोट पर सारे संविधान का गला घोट कर ये दिखाने की कोशिश की गई तो राजा तो हम ही हैं। और उस राजा को इस देश की जनता ने इस साल के लोकसभा चुनाव में ऐसा सबक सिखाया कि उनका बहुमत ही नहीं आया, और बहुमत ही नहीं आया तो विपक्ष की आवाज़ लोकतंत्र के इमारतों के बीच संसद भवन में राहुल गांधी के मुख से गूंजी। अखिलेश यादव ने बयान किए अपने सारी बातें, देश की जनता की राजनीति मुद्दों के आधार पर विपक्ष ने भुनाई। विपक्ष बड़ी संख्या में बलशाली होकर संसद पहुंचा। नरेंद्र मोदी जी डाउनग्रेड होते चले गए। लोकसभा चुनाव के समय लांछन और झूठ और तमाम प्रोपेगेंडा के साथ उन्हें पूरा प्रचार निकाल दिया। स्थिति जनता के सामने आ गई। अब क्या हो रहा है, ओलंपिक खेल चल रहे हैं ना, जो जो ओलंपिक मेडल लेकर आ रहा है भाई साहब, आप जानकर अचरज में पड़ जाएंगे कि हमारे ओलंपियंस ने, जो हमारे क्रीम हैं, जिन्होंने हमारा ध्वज लहराया है विदेशों में, मान सम्मान के साथ हमारा सीना चौड़ा किया है, वो विपक्ष के नेताओं से मिल रहे हैं।
मैं दिखाना चाहूँगा आज की तस्वीरें तस्वीरें। डबल मेडल लेकर आई है ना मनु भाकर। मनु भाकर ने विपक्षी नेता राहुल गांधी से मुलाकात की है। राहुल गांधी ने गुलदस्ता भेंट भेंट किया उनको उनको मिठाई खिलाई, उनके परिवारजनों से मिले। तस्वीरें मैं दिखाना चाहूँगा आपको कि ये हिम्मत और ये जज्बा 2014 और 2024 के बीच जो समय चला गया वो बहुत सारे लोगों में नहीं था जो आज डबल मेडलिस्ट मनु भाकर के अंदर है।
Hello. Well done.
Thank you, thank you so much. Oh, it's a Pegasus, yeah.
Hi, how are you? Nice to see you. Parents and नमस्कार। नमस्कार। नमस्कार, नमस्कार।
तस्वीरें देखी आपने, दिमाग तो घूमा होगा कि देखिए वो तो विपक्ष के नेता हैं, एलओपी हैं, कांग्रेस पार्टी के नेता हैं। मेरे भाई साहब, जब भारतीय जनता पार्टी वाले लोग इधर उधर भटक रहे थे, सांसद और विधायक बनने के बाद अपने हलके या विधानसभा क्षेत्र या लोकसभा क्षेत्र में जाने का उनका मन नहीं करता था, उसी समय पर विपक्ष के नेता खिलाड़ियों को कोई भी मौका मिल जाता उनको सम्मान करने का, आशीर्वाद देने का नहीं चूकते थे। मनु भाकर की जब बचपन से तस्वीरें आप देखते हुए आएंगे, जब जब उनकी प्रतिभा बढ़ती गई, जब जब वो मेडल आती गई, चाहे वो निचले स्तर के हो, जूनियर लेवल के हो, दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने उनको सम्मानित किया। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ तस्वीरें आपके स्क्रीन पर देख लीजिए, दीपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ देख लीजिए। मनु भाकर लगातार सबसे भेंट करती हुई जा रही है, बीजेपी के नेताओं से भी भेंट कर रही है, हरियाणा के सीएम नायब सैनी जी से भी उन्होंने मुलाकात की है। लेकिन जब मुलाकात विपक्षी नेता राहुल गांधी के साथ हो गई, पूर्व कांग्रेसी मुख्यमंत्री हरियाणा के भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ हो गई, तो जो अंदर भय होता था कि देखिए हम खिलाड़ी हैं, हम विपक्ष के नेता की अपने जुबान से प्रशंसा भी कर देंगे, मौजूदा खेल मंत्रालय में और पूरे खेल सिस्टम में कुछ कमियां हैं, उनको अपनी जुबान से सामने भी ला देंगे, तो भाई साहब ये बदला निकाल लेंगे। और खेल में राजनीति चलती ही है और उस राजनीति का असर क्या होगा वो व्यक्तिगत तौर पर उस बोलने वाले खिलाड़ी को सहना पड़ेगा। महिला पहलवानों का आंदोलन चल रहा था जंतर मंतर के ऊपर। मैंने व्यक्तिगत तौर पर घर जा कर के कई पहलवानों के परिवारों से बात की और उनसे उनकी राय जानने की कोशिश की। उन्होंने सबने कहा कि देखिए महिला पहलवान जो आरोप लगा रही हैं उनमें सच्चाई हो सकती है, उसकी जांच निष्पक्ष तौर पर होनी चाहिए, लेकिन हम खुले तौर पर ऑन कैमरा आपको ये नहीं कहेंगे कि देखिए ये भारतीय जनता पार्टी के सांसद को डब्ल्यू एफ I के प्रेसिडेंट से हटाकर निष्पक्ष तरीके से जांच होनी चाहिए। जो हो रहा है देखिए, आप लोग पत्रकार हैं, आप लोग आवाज़ उठाइए, हम कैमरे के सामने नहीं आएंगे। इतना भय पूछना चाहा मैंने, क्यों भाई इतना भय क्यों है? राजनीति, कदम कदम पर राजनीति। एक छोटे से काम के लिए महिला पहलवानों को बृजभूषण शरण सिंह के पास भेजा जाता था, उनके दफ्तर में भेजा जाता था।
अपने निवास स्थान में उन्होंने डब्ल्यूएफआई का दफ्तर बना रखा था। कोचेज भेजते थे कि जाओ, छोटा सा भी काम हो गया, ब्रजभूषण शरण सिंह के पास जाओ। क्या मतलब था इसका? और क्या अगर पुरुष पहलवान है वो डब्ल्यूएफआई के प्रेसिडेंट उस समय के, जो अपनी ताकत के बल पर उस पद से नहीं हटे, मोदी भी नहीं हटा पाए, उसके खिलाफ एक लफ्ज भी बोल देते कि ब्रजभूषण शरण सिंह ने ऐसा कुछ हमारे आगे किया था या करता रहता था या उसका एटीट्यूड ऐसा है, तो उनका क्या असर होता होगा। कुछ पहलवानों को इकट्ठा करके जंतर मंतर पर विनेश बजरंग इनके सामने बैठा दिया था कि देखिए ये कुश्ती को ख़राब कर रही हैं प्रदर्शन करने वाले, और जो सामने बैठे हैं वो ब्रजभूषण के समर्थन में, वो सही बता रहे हैं, इनको सीधे ओलंपिक में जाना है। क्या क्या बदनामी महिला पहलवानों ने सही थी, आप सबको याद है ना। और वहीं दीपेंद्र सिंह हुड्डा था और प्रियंका गांधी थी, जिन्होंने उस समय पर जंतर मंतर पर जाकर आशीर्वाद दिया था, साथ दिया था कि देखिए आपके साथ तो जुल्म हो रहा है, गलत हो रहा है, हम आपके साथ हैं। और आज विपक्षी नेताओं से मनु भाकर ने बात की है और बात करनी ही नहीं, उनसे अच्छे तरह से भेंट किया, परिवारजनों से मिल रहे हैं राहुल गांधी, गुलदस्ता दे रहे हैं, मुंह मीठा करा रहे हैं, उनके कोचेज से मुलाकात कर रहे हैं, अच्छी भेंट कर रहे हैं। पूर्व में कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेताओं से भी मुलाकात हो चुकी है। तो ये क्या दिखाता है? दिखाता है कि डरना लोगों ने छोड़ दिया है, उन्होंने समाज के लिए प्रखरता से बोलना भी शुरू कर दिया है। हाँ, मनु भाकर अकेली डबल मेडलिस्ट लाकर हमारा गर्व से सीना चौड़ा करना ही नहीं, वो हमारे समाज में हो रहे गलत तबका जो सरकारी स्कीम या फिर इसी सरकार की क्रूरता को झेल रहा है, उनको बोलने में भी पीछे नहीं हटेंगे। जिस तरीके से समीकरण आ रहे हैं, ये अतीत में नहीं था। जब तानाशाह अपने बेलगाम तरीके से आगे की तरफ बढ़ रहा था, सबको कुचलता हुआ जा रहा था, उस समय पर कोई प्रखरता से बोल भी नहीं सकता था, विपक्षी नेता से मिलना तो दूर। ये तो मनु भाकर की बात हो गई। नीरज चोपड़ा जी देखिए चूक गए थोड़ा। पाकिस्तान के एक प्लेयर नदीम है, उन्होंने ओलंपिक का रिकॉर्ड तोड़ दिया, वो गोल्ड मेडलिस्ट बने, नीरज चोपड़ा सिल्वर मेडल ला पाए। इससे पहले कयास यही लगाए जा रहे थे कि गोल्ड तो नीरज का होगा ही होगा, लेकिन जैसे ही ये मैच हुआ, सिल्वर मेडल अवार्ड किया गया, पत्रकारों ने पूछा, मीडिया पर्सन ने पूछा, उनके परिवार से उनकी माताजी का स्टेटमेंट मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि वो भी हमारा ही बेटा है। नदीम के बारे में ये स्टेटमेंट आ रही है, सुन लीजिए।
नहीं जी, हम तो बहुत खुश है, हमने तो सिल्वर भी गोल्ड वर्गा लग रहा, गोल्ड उसका आ गया, वो भी हमारा लड़का है जी, मेहनत करके सब जा रहे थे।
आज थोड़ा दिन खराब था, थोड़ा बहुत ज़्यादा फाउल हो गए। कोई
कोई बात नहीं जी, ये तो दिनों हुआ है बच्चे के खिलाड़ी के।
लेकिन नदीम ने तो गोल्ड मेडल जीता है, वो तो पाकिस्तान का है, वो तो दुश्मन देश का है। हमारे और आम भाषाएं जो होती है पाकिस्तान और दुश्मन देश की तरफ, तो हम देखते हैं कि उन्होंने हमारा नुकसान कैसे किया है, लेकिन वो तो खेल खेल की भावनाएं हैं। एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी को इसीलिए तो खेल खिलाए जाते हैं ना कि खेल की भावनाएं से खेले, आपस में भाईचारा बना रहे।
तो यही एक्सपेक्ट खिलाड़ी से भी की जाती है और यही एक्सपेक्टेशन खिलाड़ी के परिवार से भी थी और वो आ गई। लेकिन इसका मकसद क्या हुआ? और इस बात को क्योट करके जो स्वतंत्र पत्रकार सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि देखिए ये होता है खेल की भावना, ये होती है खिलाड़ियों का दिल से सम्मान करना। आप उनकी माताजी का स्टेटमेंट भी सुन लीजिए और पाकिस्तान से नदीम जी की उनकी माताजी है, उनका स्टेटमेंट भी ऐसा ही आया है नीरज चोपड़ा के बारे में।
नीरज चोपड़ा के बारे में क्या कहेंगे, वो अरशद से हार गए हैं।
नहीं बेटा, वो भी मेरे बेटे अरशद नदीम का भी दोस्त भी है और भाई भी है। ते वो हार जीत तो अपने किस्मत की होती है और वो भी मेरा बेटा है, इंशाअल्लाह ताला कहंदे हुंदे।
भाई साहब सुलग गए नफरतबाज, जो चंद मुट्ठी भर लोग नफरत फैलाने में एक कदम भी पीछे नहीं रहते हैं, हर मुद्दे को लेकर हिंदू मुसलमान करने लग जाते हैं, पाकिस्तान का नाम आते ही उछल कूद मेंढक की तरह करने लगते हैं। वो अब देख रहे हैं कि पिछले ये आंकड़े निकाल रहे हैं कि पिछले कितने सालों में हमारे सैनिकों के ऊपर हमले हुए पाकिस्तान की तरफ से हुए हैं, उसको नकारा नहीं जा सकता। हमारा दुश्मन देश है, हम हमारे सैनिकों के साथ और हमारे सिल्वर मेडलिस्ट नीरज चोपड़ा के साथ दम्भ के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन खेल क्या सिखाता है, खेल की भावनाएं क्या सिखाती हैं? उसी मंच पर उसी दुश्मन देश के लोग भी आ रहे हैं, चाइना के लोग भी आ रहे हैं, वो भी मेडल लेकर आए, उनके साथ भी कंपटीशन हो रहा है। उसमें जब खेल समाप्त होता है तो खिलाड़ी हाथ भी मिलाते हैं और आपस में गले भी मिलते हैं। अगर इन नफरतवादों की चले तो पाकिस्तान के साथ या चाइना के साथ और जिनको जिनको लेकर इनकी राजनीति चमकती है उनके साथ ये भेंट ही नहीं करने दें। ये चाहते हैं कि मुसलमानों और पाकिस्तान के साथ नफरत परमानेंट रहे, इसका सॉल्यूशन नहीं निकले। गड़े मुर्दे अतीत में जितने भी थे, जिस तरह से नेहरू तक के टाइम गिनाया जाता है, मुसलमानों का इतिहास पुराना बता करके आज हिंदुओं को कहा जाता है कि आप जागृत हो, ये तुम्हें खा जाएंगे, ये शरिया कानून लगा देंगे यहाँ पर। वो तमाम नफ़रत को कुदरते हुए उसको परमानेंट करने की नफ़रतबाजों की जो कोशिशें हैं वो धराशायी होते जा रही हैं। भाई साहब मैं दिखाना चाहूँगा एक चीज़ और, मनु भाकर जी हैं, ये हरियाणा के सीएम से मिल ली, नायब सैनी जी से, और नायब सैनी जी से मिलने के बाद कुछ ही बार में देर में खबर आती है कि विनेश फोगाट जो है वो भी हरियाणा की रहने वाली है, चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट है उनका। सिल्वर मेडल के तौर पर जो भी सम्मान होता है, राशि हो या सम्मान हो या फिर कोई पद देना हो, उससे सुशोभित किया जाएगा विनेश फोगाट को। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने, भाजपा की सरकार है, उन्होंने ऐलान कर दिया। तो ये चंद नफरतबाज सुलग गए। मैं कहता हूँ ना, कागज़ के टुकड़े पर पलने वाले लोगों की कोई औकात नहीं होती, कोई फिसद नहीं होते। ये एक ऐसे मटके की तरह होते हैं जो एक जगह हिलाओगे उस तरफ लुढ़क जाएगा, इस तरफ लुढ़ाओगे इस तरफ लुढ़क जाएगा। कोई विचारधारा नाम की इनकी स्टैंड ही नहीं है। दलाल हमेशा दलाल होते हैं और दलाली भी खाओगे और निष्पक्ष तरीके से बोलने की भी कोशिश करोगे, दोनों कैसे काम हो सकते हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सैनी जी का ट्वीट आपकी स्क्रीन पर देख लीजिए। विनेश फोगाट को लेकर उन्होंने कहा कि सिल्वर मेडलिस्ट का सम्मान हम उनको देंगे। तो नफरतबाज और चंद ठेकेदार जो हिंदुओं के बने रहते हैं, बीजेपी का झंडा बुलंद करने के लिए हमारे ही देशवासियों से सर्टिफिकेट मांगते रहते हैं, वो क्या क्या प्रकरण कर लिख रहे हैं अपने सोशल मीडिया पर, मैं उनका ट्वीट दिखाता हूँ। अजीत भारती ने क्या लिखा, अब कोई अंतिम को भी मेडलिस्ट की तरह ट्रीट करने की घोषणा कर दे। अंतिम पंघाल जो बाहर हो गई है, विनेश अयोग्य है, वो मेडल लेकर नहीं आ रही, अयोग्यता सरकार के कारण नहीं, केवल उसके ही कारण है, विनेश के ही कारण है। आठ एथलीट चौथे स्थान पर आए हैं तो क्या उनका भी स्वागत और अभिनंदन होगा? हम चौथे नंबर को ऐसे देखते हैं जैसे मेडल मिलते मिलते रह गया, जब लक्ष्य ही कांस्य पदक का है और जो अपना भार तक नियंत्रित नहीं कर पा रहे उनका चुनावी अभिनंदन चल रहा है, तो आपको ओलंपिक में सफलता की राह देखना बंद कर देना चाहिए। अभी इन्हें शिक्षा, ये शिक्षा देंगे कि विनेश फोगाट की गलती है, वो तो जांच होगी, जांच में पता चल जाएगा सौ ग्राम वजन कैसे बढ़ गया, और सौ ग्राम वजन बढ़ गया और उसको सम्मान है हमारी ही सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो हरियाणा में है वो कर रही है, तो इनको दुख पहुंच रहा है, इनको पीड़ा हो रही है। क्यों? क्योंकि इन्होंने अतीत में महिला पहलवानों को बदनाम किया, उनके ब्रजभूषण को सही दिखाने के लिए, महिला पहलवानों को बदनाम करने के लिए, उन्होंने टुकड़े टुकड़े गैंग कांग्रेस का प्रायोजित दिखाने के लिए तमाम माहौल बनाया और आज भारतीय जनता पार्टी विनेश फोगाट को सम्मान करने जा रही है, तो सुलग रहे हैं। इनके अंदर जो नफरती कीड़ा है वो रेंग रहा है स्पीडी तरीके से, रुका नहीं जा रहा है। मुझे बताइए, दलालों की क्या कोई औकात होती है? बीजेपी हरियाणा में चुनाव आ रही है तो कुछ भी करेगी अपने पक्ष में माहौल बनाने के लिए। भूपेंद्र सिंह हुड्डा है पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा के, कांग्रेस पार्टी से है। उन्होंने कहा कि हमारे पास संख्या बल होता तो हम विनेश फोगाट को राज्यसभा में भेजते। अब बबीता फोगाट है, बहन तो विनेश और अंकल और, और अपने परिवार के ही हैं, चचेरे बहन हैं, बबीता फोगाट हो गई और विनेश फोगाट हो गई। अब बबीता फोगाट भारतीय जनता पार्टी से है, धरने प्रदर्शन पर भी नहीं आई, एक लफ्ज़ भी नहीं बोला, भाजपा के साथ खड़ी हुई थी। अब उनके पिताजी जो हैं, बबीता फोगाट के पिताजी, विनेश के ताऊ जी महावीर फोगाट जी, वो कह रहे हैं कि हुड्डा जी राजनीति कर रहे हैं, पहले क्यों नहीं भेजा, गीता बबीता ओलंपिक में गई थी, उनको डीएसपी क्यों नहीं बनाया। समझ सकते हैं ना किस लेवल तक की राजनीति चल रही है, उसके डीप में मैं थोड़ा जाना नहीं चाहता, आप चीज़ों को समझ लीजिए। आप विडंबना तो देखिए, ये ये लोग जो हमें देशभक्ति और हिंदुत्व और पाकिस्तान, बांग्लादेश, वक्फ बोर्ड, इन तमाम मुद्दों के आश्रय N R C, C R के, सी आर पी के ज़रिए, इनके सी ए के ज़रिए हमें हिंदू और मुसलमान में भेद करना सिखाते हैं। कौन असली कौन नकली हिंदू बताना सिखाते हैं। हिंदू एकजुट हो जाओ, एकता की ज़रूरत है, मुसलमानों को भगाने की ज़रूरत है। ये कौम ही ऐसी है, हमारी सगी हो ही नहीं सकती। ये तो हमेशा ही पत्थरबाज बचपन से पत्थर मारते आए हैं, इसलिए पाकिस्तान वाले ने भाला फेंक दिया, वो तो ट्रेनिंग उन्हें बचपन से ही मिली थी। मुझे बताइए, विनेश फोगाट ने जब मेडल लूज हुआ, उनको डिस्क्वालीफाई ओलंपिक से किया गया, तो किसी भी मुसलमान ने खुशी मनाई, दीपक जलाए, अपनी खुशी ज़ाहिर की। वो चंद मुट्ठी भर हिंदुओं के ठेकेदार ही हैं जो विनेश फोगाट के डिस्क्वालीफाई होने पर खुशी मना रहे थे। मैं दिखा नहीं सकता, ऐसी ऐसी बातें लिखी जा रही है विनेश फोगाट के लिए। चल चलिए आ ही गए तो एक दिखाई दी ट्वीट, आप देख लीजिए चंदन शर्मा ने क्या लिखा। विनेश फोगाट अयोग्य घोषित, सुनकर बहुत दुख हुआ, मन बहुत दुखी है। आप दोपहर का लंच शाम तक के लिए कैंसल, आज दोपहर का लंच। 50 किलोग्राम से ज़्यादा वजन था इसलिए बाहर का रास्ता दिखला दिया। वैसे भी कुछ लोगों को मुफ्त का सरकारी भोजन मिलता है तो ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं। मुफ्त का सरकारी भोजन मिल गया और ज़्यादा खा लिया इसलिए वजन बढ़ गया, खुशी मना रहे हैं। ये शर्मा जी हैं, चंदन शर्मा जी, हमेशा हिंदुओं के एकजुट होने के लिए और भाजपा के पक्ष में कि भाजपा ही हिंदुओं की रक्षा कर सकती है और मुसलमानों के खिलाफ जहर घोलते हैं। ये खुशी मना रहे हैं। ये हिंदू हैं, इनसे हमें हिंदुत्व का सर्टिफिकेट चाहिए। जो हमारी बहन, हमारी बेटी जो 100 ग्राम वजन के कारण डिस्क्वालीफाई ओलंपिक से गोल्ड मेडल लाती लाती चूक गई, वो चूक गई तो ये खुशी मना रहे हैं। लेकिन दबदबा तो दिखा दिया, नंबर वन को हरा दिया। टोक्यो ओलंपिक्स की जो गोल्ड मेडलिस्ट थी कई बार की लगातार, उसको विनेश फोगाट ने हरा दिया कि दबदबा तो विनेश फोगाट का ही है। तुम जलो, तुम सिकड़ो और तुम्हारे अंदर जो कीड़ा है उसको शांत करने के लिए तुम कितने ही खुशी विनेश फोगाट के डिस्क्वालीफाई होने पर मनाते रहो, लेकिन गोल्ड मेडल आने से जो उनको सम्मान और जो प्रेम और देशवासियों का साथ मिलता उससे ज़्यादा विनेश फोगाट को जब वो देश में आएगी मिलने वाला है। और राजनीतिक तौर पर अगर विनेश फोगाट संन्यास ले लें, राजनीतिक तौर पर समाज में उतरेगी तो कोई विनेश फोगाट के उज्जवल भविष्य से नकार नहीं सकता। ये उनके स्वयं के क्षेत्र की सच्चाई है। जलने वाला जले जाओ, लेकिन देश मेरा बदल रहा है। उसने बोलना शुरू कर दिया है, वो सही बात करने लगा है, तानाशाह के मुंह पर चपेड़ा जड़ना शुरू कर दिया है। और क्रीम जिनके लाखों करोड़ों फॉलोवर हैं, जिनके कई बातों का असर पड़ता है, उनके एक विचारधारा को फॉलो करने से या उनके कर्मों से पूरे समाज में संदेश जाता है, वो सरेआम सही को सही और गलत को गलत अपने एक्शन से करते हुए दिखाई देने लगे। मेरा देश सच्चाई के राह पर चलने लगा है, डर नहीं रहा है। उसने असत्य और झूठ को परे कर दिया है। नमस्कार।